Dear student, we have to discuss about the Swedish preschool education for sustainability. हम बात कर रहे हैं स्वीडन की, और स्वीडन के अंदर जो बात हमारे पास हो रही है वो हो रही है प्री स्कूलिंग की, early childhood Education की हम बात कर रहे हैं। Early childhood Education को जब प्रॉपर प्री स्कूलिंग का दर्जा दिया जाता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं। उसके अंदर करिकुलम इन्वॉल्व हो जाता है, उसके अंदर टीचर की क्वालिफिकेशन इन्वॉल्व हो जाती है, लर्नर्स की लर्निंग आउटकम इन्वॉल्व हो जाती है। ये फैसला हो जाता है कि इस स्कूल के अंदर, प्री स्कूल के अंदर हमने बच्चे को कौन-कौन सी स्किल्स देनी है, कौन सी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ उसकी इन्हांस करनी है, उसके बिहेवियर डेवलपमेंटल प्रोसेस को कैसे लेके चलना है। हमने इससे ऊपर पहले बात कर चुके हुए हैं। जो भी मुल्क है, चाहे वो स्वीडन की बात करें, कीनिया की बात करें, यूके की बात करें, यूएसए की बात करें, जिसकी भी हम गुफ्तगू करें, उसकी जो लर्निंग आउटकम है वो अलाइन होती है जाके सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ। टारगेट जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट ने दिया है, वो जो उसके गोल दिए हुए हैं हमने उन गोल्स को सामने रखना है। पॉवर्टी का, हंगर का, क्वालिटी एजुकेशन का। उसके बाद जब हम बात करते हैं आलूदगी की, तो पानी की आलूदगी, पानी का ज़िया, फ़ज़ाई आलूदगी, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो है ना वो उसमें शामिल हैं। यानी आप यूँ समझ लें, इंटीग्रेशन है, हम इंटीग्रेट कर रहे हैं इन तमाम टारगेट्स को जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के हैं। उसका प्लान कहाँ से शुरू कर रहे हैं? प्री स्कूल से, यानी तीन साल का जो बच्चा हमारे पास मौजूद है हमने वहाँ से उसकी बात शुरू कर दी। स्वीडन ने क्योंकि एक से पाँच साल तक और एक से छः साल तक का बच्चा जो है उसको अर्ली एज में डिक्लेयर किया था, तो एक से तीन साल तक जो है उसका तो करिकुलम नहीं है। जब उसका करिकुलम नहीं है तो लाजिम बात है कि वहाँ पे इसकी इन्वॉल्वमेंट भी नहीं है। लेकिन तीन से पाँच साल तक जी बात करते हैं, जहाँ पे करिकुलम आ जाएगा तो उस करिकुलम का टीचर्स भी आएगा, टीचर की एजुकेशन भी आएगी, टीचिंग प्रोसेस भी आएगा। अब यहाँ पे इंटीग्रेट किया गया है टीचिंग को और केयर गिविंग को, लर्निंग को और डेवलपमेंट को, इन सारे को थोड़ा इंटीग्रेट कर दिया गया है। कैसे इंटीग्रेट किया, किया गया?
हमने जो बच्चे के मुख्तलिफ डायमेंशंस हैं, लर्निंग डायमेंशंस हैं, उसको भी सामने लिया है। उसको इंटरनेशनली जो मॉडल दिया गया है उसके साथ भी अलाइन किया गया है, जो लोकल प्रोसेस है उसको भी सामने लिया गया है और इन दोनों को कंबाइन किया गया। यूँ समझ लें कि अगर हम स्वीडन के हवाले से बात करते हैं तो स्वीडन का जो लोकल पैराडाइम था स्कूलिंग के हवाले से, उसको भी मद्देनज़र रखा गया, इंटरनेशनल जो डिमांड थी उसको भी सामने लगा कर रखा गया, इन दोनों को इंटीग्रेट किया गया, जिसके अंदर ना तो जो उसका लोकल सिस्टम चल रहा है उसको भी उन्होंने ज़्यादा अपसेट नहीं किया, इंटरनेशनल जो डिमांड है उसको भी वो सामने लेके आए हैं। इंटरनेशनल डिमांड के अंदर जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनकी जो अलाइनमेंट है उसको भी सामने रखा गया, और उसको सामने रखने के बाद जो है स्वीडन ने जो अपना करिकुलम था उसको 2019 के अंदर जो है उसको रिवाइज़ किया, और रिवाइज़ करने के बाद जो है उसने रिवाइज करिकुलम जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। उसके अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट को जो है सबसे ज़्यादा फोकस किया गया था। सस्टेनेबिलिटी को जो है देखा गया कि हम जो बच्चे नॉलेज एक्वायर कर रहे हैं, मुख्तलिफ उनकी चॉइसेस हैं, मुख्तलिफ कंट्रीब्यूशंस हैं, हमने उसको सस्टेन कैसे करना है। तो लिहाजा इन तमाम चीज़ों को देखते हुए नेशनल पैरामीटर्स को भी, इंटरनेशनल पैराडाइम्स को भी, उसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को भी सामने रखा, फिर जो बेंचमार्क है उन्हीं उसको भी सामने लगा रखा, फिर जहाँ पे टारगेट्स अचीव होने हैं उन सामने रखते हुए 2019 के अंदर जो है स्वीडन ने एक रिवाइज्ड करिकुलम डेवलप किया।